Welcome again students. आज के लेक्चर में हम CLASS9 के स्टूडेंट्स के लिए चैप्टर नंबर 2 बहुपद, और अगर मैं इंग्लिश में कहूँ तो बहुपद को हम कहते हैं POLYNOMIALS, POLYNOMIALS के MCQ solve करने जा रहे हैं। तो हम देखते हैं इन सभी MCQs को बारी बारी से। सभी MCQ में आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं और चार में से आपको बताना है कि कौन सा एक ऑप्शन सही है। नीचे प्रत्येक प्रश्न के चार उत्तर दिए गए हैं और इनमें से सही उत्तर आपने हमें बताना है। ठीक है भाई, तो पहला प्रश्न देखते हैं बेटा। पहला प्रश्न क्या है हमारा, निम्न में कौन सा बहुपद नहीं है। आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं और इन चारों में से आपको बताना है कि कौन सा बहुपद नहीं है। ठीक है, यानी कि तीन बहुपद हैं। तो बहुपद का आपने विशेष ध्यान रखना है कि x में, y में, z में, u में, v में, w में, t में किसी भी किसी भी मैथमेटिकल अपना एक्सप्रेशन कोई हमें मिलने वाला है इन x y z u v w t में, यानी कि ए बी सी डी की किसी भी अल्फ़ाबेट में हमें एक मैथमेटिकल एक्सप्रेशन मिलने वाला है, जिसमें जो खास बात आपने ध्यान रखनी है वो क्या है। वो खास बात ये होगी कि पावर जो है इनकी हमारी एक्स वाई जेड की, वो हमेशा एक इंटीजर होना चाहिए, पॉजिटिव इंटीजर, एक धनात्मक पूर्णांक होना चाहिए। x की पावर जीरो हो, x की पावर एक हो, x की पावर दो हो, x की पावर तीन हो, y की पावर चार हो, ये सब अगर हमारे होते हैं तो हम कहते हैं कि हमारा वो जो एक्सप्रेशन है वो इंटी वो बहुपद कहलाएगा। जैसे उदाहरण के लिए पहले वाले को देखो तो पहले वाले में हमारा क्या है, पहले वाले में हमारा three z square three z cube minus root five z plus nine है भाई। तो इसके अंदर जो हमारा z की पावर है यहाँ थ्री है, यहाँ z है और यहाँ नाइन है, फाइव पर अंडर रूट है ना। आपने ये ध्यान रखना है कि x के ऊपर अंडर रूट नहीं होना चाहिए, x की पावर दो बटा तीन नहीं होनी चाहिए, y है तो उसकी पावर माइनस, मतलब कोई भी चर है उसकी पावर नेगेटिव नहीं होनी चाहिए, बटे में नहीं होनी चाहिए, उस पर वर्गमूल नहीं होना चाहिए। अगर किसी एक्सप्रेशन में ऐसा होता है तो वो एक्सप्रेशन हमारा बहुपद नहीं कहलाता है। ठीक है, तो अब इसमें ये देखो फर्स्ट वन क्या है, three z cube minus root five z plus nine है ये हमारा। तो जेड की पावर यहाँ तीन है और यहाँ एक है, कोफिशिएंट तो कुछ भी हो सकता है, तो ये तो बहुपद हो गया।
अब हम आ जाते हैं भाई अपने सेकंड एक्सप्रेशन पर, ठीक है। तो सेकंड एक्सप्रेशन को और देखो भैया, अब आप ज़रा ध्यान से, सेकंड एक्सप्रेशन में ये जो है थ्री रूट जेड है, यानी जेड के ऊपर अंडर रूट आया हुआ है जो कि नहीं होना चाहिए, ठीक है। यहाँ जेड है, यहाँ जेड स्क्वायर है, लेकिन इसमें जेड पे अंडर रूट आया है जो कि गलत है, तो ये वाला बहुपद नहीं है। और हमारे उत्तर में केवल एक ऐसा है जो बहुपद नहीं है, वो हमें मिल गया। वैसे भी हम आगे वेरीफाई कर सकते हैं। सी में देखो यहाँ एक्स है, यहाँ एक्स स्क्वायर है, यहाँ एक्स क्यूब है। डी में देखो यहाँ वाई स्क्वायर है, यहाँ वाई है, यहाँ कांस्टेंट है। तो ये ए भी बहुपद है, सी भी बहुपद है और डी भी बहुपद है, लेकिन जो हमारा बी पार्ट है वो हमारा बहुपद नहीं है। तो हमारा जो राइट ऑप्शन आएगा अब वो हमारा क्या आ जाएगा, बी पार्ट आ जाएगा। I think आपको समझ आया होगा। कोई भी एक्सप्रेशन ए नॉट एक्स की पावर एन मान लो, ए वन एक्स की power n minus one and so on, ये ए नॉट ए वन यानी कि जो कोफिशिएंट है वो कुछ भी हो सकते हैं, कोई भी रियल नंबर, चाहे वो अंडर रूट में है, चाहे वो बटे में है, चाहे किसी में है। लेकिन, लेकिन जो व्यंजक हैं हमारे, जो चर हैं हमारे बेटा, जो चर हैं उनकी जो पावर है वो ऋणात्मक नहीं होनी चाहिए, बटा में नहीं होनी चाहिए, तो वो हमारा बहुपद नहीं बनेगा। क्लियर? तो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर था ऑप्शन नंबर बी। अब हम आगे बढ़ते हैं, सेकंड क्वेश्चन देखते हैं हम। सेकंड है बहुपद टी स्क्वेयर माइनस चार की प्रकार है, यानी ये किस प्रकार का बहुपद है। आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, द्विपदी, एकपदी, त्रिपदी, इनमें से कोई नहीं। द्विपदी का मतलब जिसमें दो पद हों, दो टर्म्स हों, इंग्लिश में इसको बाइनोमियल बोल देते हैं हम। एक पदी का मतलब जिसमें एक ही पद हो, मोनोमियल इसको इंग्लिश में हम बोलते हैं मोनोमियल। और त्रिपदी का मतलब होता है जिसमें तीन पद होते हैं, जिसे हम इंग्लिश में ट्राइनोमियल, ट्राइनोमियल बोल देते हैं। क्लियर है? तो अब आपको ये समझना है कि इसके अंदर कितने व्यंजक हैं, कितने पद हैं, कितने पद हैं। एक पद ये है और एक पद ये है, बीच में एक घटा का चिन्ह है, तो कितने पद हो गए, दो, दो पद हो गए, तो ये क्या हो जाएगा, द्विपदी। तो बहुत ही आसान सा प्रश्न था। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या तीन में। दो घटा एक्स स्क्वेयर जमा एक्स क्यूब, ये आपको एक बहुपद दिया गया है और इस बहुपद में आपने बताना है कि x की दो का गुणांक क्या है। गुणांक यानी गुणा का अंक, यानी कि x की दो का साथ जो कोफिशिएंट बोलते हैं इंग्लिश में, तो इसको हिंदी में गुणांक बोलते हैं। तो गुणा का अंक यानी x की दो के साथ क्या गुणा हो रहा है, तो ज़रा ध्यान से देखो, x की दो के साथ ये तो x की दो है और इसके साथ आगे क्या है, केवल माइनस दिख रहा है। माइनस का मतलब ये संख्या क्या है भाई, माइनस एक्स की दो का मतलब होता है माइनस एक गुणा एक्स की घात दो, यानी कि x की दो किससे गुणा हो रहा है, माइनस एक से। तो किसी भी बहुपद में अगर हमें किसी भी पद का गुणांक बताना है तो उस पद को तो ढक लो, भूल जाओ आप थोड़ी देर के लिए x की दो को भूल जाओ, तो उसके आगे जो संख्या है वो आपने लिखनी होती है। तो उसके आगे तो केवल माइनस है, तो माइनस का मतलब आपका क्या हो जाएगा, माइनस का एक हो जाएगा। तो आपका गुणांक x की दो का गुणांक हो जाएगा माइनस एक। तो हमारा सही उत्तर होगा इसका ऑप्शन नंबर बी। अगर मैं कहती कि x की तीन का गुणांक बताओ, तो अगर इसी प्रश्न में मैं आपसे पूछ लूँ कि x की तीन का गुणांक क्या है, तो भैया x की तीन के आगे जमा का एक है, तो उसका गुणांक हो जाता जमा का एक। ठीक है बेटा, आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या चार। बहुत आसान आसान प्रश्न है ये। पाँच एक्स की तीन जमा चार एक्स की दो जमा सात एक्स की घात क्या है। ठीक है, ये पूरा हमें एक बहुपद दिया गया है, इस पूरे बहुपद की घात बतानी है। तो आपने कुछ नहीं करना, इसमें सबसे बड़ी घात देख लो। सबसे बड़ी घात क्या है, ये हमारी ये तीन है। सबसे बड़ी घात क्या है, ये तीन है हमारी भाई। ठीक है, आ, तीन आ रहा है तो तीन हमारी सबसे बड़ी घात हो जाती है। तो हमारे इस बहुपद की घात भी कितनी हो जाएगी, तीन हो जाएगी। बहुपद की घात भी कितनी हो जाएगी, तीन हो जाएगी। आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या पाँच। पी एक्स बराबर है पाँच एक्स की दो घटा चार, पाँच एक्स घटा चार एक्स की दो जमा तीन। ध्यान दें, पी एक्स बराबर है पाँच एक्स घटा चार एक्स की दो जमा तीन का एक्स बराबर है एक के लिए मान है। ये तो आपको पहले वाला तो एक बहुपद दिया गया है और इस बहुपद में x की जगह एक रखने पर आपका क्या आंसर आएगा ये आपने बताना है। तो हम देखते हैं भाई, ये हमारा बहुपद है, इसमें x बराबर है आप क्या रख दो, एक रख दो, तो p एक कितना हो जाएगा, ध्यान से करना भाई, पाँच एक्स का मतलब पाँच एक्स की जगह हम ब्रैकेट में एक रख देंगे, माइनस अगला पद है चार एक्स की दो, तो चार बाहर x की जगह हम रख देंगे एक की घात दो जमा तीन। अब देखो भाई हल कैसे करना है, बहुत ही आसान तरीका है हल करने का। पाँच एकम पाँच, एक की घात दो एक बनेगा और एक को चार से गुणा करोगे तो चार घटा चार और जमा का तीन। हल कर लीजिए भाई अब इसको, बहुत ही आसान है ये प्रश्न अब आपका। तो पाँच और तीन कितना हो गया, आठ और घटा चार, आठ में से चार गए चार, तो आपका आंसर चार आ जाएगा। उत्तर चूज कर लीजिए, इसमें से आपका ऑप्शन नंबर सी। इस तरह का प्रश्न कोई भी जब आता है तो आपने पूरे बहुपद में x की जगह जो वैल्यूज़ दे रखी हैं वो रख देनी है और हल कर लेना है। अगला प्रश्न भी इसी प्रकार का है भाई, ध्यान से देखो जरा।
अगला प्रश्न भी इसी प्रकार का है हमारा कि पी एक्स बराबर है तीन जमा एक्स का पी दो के लिए मान, यानी एक्स की जगह दो रखना है हमने, तो इसमें एक्स की जगह दो रख दो तो पी दो कितना हो जाएगा, तीन जमा एक्स था, एक्स हट जाएगा, एक्स की जगह दो लग जाएगा, तीन जमा दो कितना हो गया पाँच, तो हमारा उत्तर आएगा पाँच। तो सही ऑप्शन हमारा हो जाता है ऑप्शन नंबर बी। ठीक है भाई, आगे चलें, बहुत आसान प्रश्न थे ये। प्रश्न नंबर सात, प्रश्न नंबर सात, पी एक्स बराबर है तीन एक्स जमा एक, पी एक्स बराबर है तीन एक्स जमा एक का निम्न में से कौन सा शून्यक है, निम्न में से कौन सा शून्यक है। चार उत्तर आपको दिए गए हैं और आपको बताना है कि इस बहुपद का शून्यक क्या है। जब भी इस तरह का कोई सवाल आए किसी भी बहुपद का अगर आपको शून्य ज्ञात करना हो तो आपने उस बहुपद को जीरो के बराबर रख देना है, यानी कि आपने तीन एक्स जमा एक बराबर जीरो रखना है और इसे एक्स के मान के लिए हल करना है। तो तीन एक्स बराबर है एक यहाँ जमा का है, राइट साइड में जाएगा माइनस का हो जाएगा, यानी माइनस एक आ गया। अब तीन को यहाँ से उठाओ और राइट साइड में ले जाओ, राइट साइड में माइनस एक पहले से ही है, तीन इसके नीचे चला जाएगा तो एक्स का मान आ जाएगा माइनस एक बटा तीन। तो हमारा जो सही उत्तर आएगा बी आ जाएगा हमारा सातवें का, वो है माइनस का एक बटा तीन। आगे बढ़ते हैं बेटा प्रश्न संख्या आठ पर। प्रश्न संख्या आठ, अब देखने में पढ़ने में आपको ये मुश्किल लगेगा, थोड़ा सा थोड़ा सा आपको मुश्किल लगने वाला है ये, लेकिन इतना मुश्किल है नहीं ये प्रश्न हमारा। X की तीन जमा तीन एक्स की दो जमा तीन एक्स जमा एक को x जमा एक से भाग देने पर शेषफल प्राप्त होता है। भाई क्या शेषफल हमें मिल रहा है ये हमने बताना है, तो भाग नहीं करनी है हमने, भाग नहीं करनी है। एक बार देखें कि ये जो हमारा बहुपद है, ये जो हमारा बहुपद है मुख्य बहुपद, इसे मैं नाम दे देती हूँ भाई पी एक्स। क्या नाम दे देती हूँ, पी एक्स। और ये जो हमारा दूसरा बहुपद है ये वाला, इसे मैं नाम दे देती हूँ जी एक्स, इसे मैं नाम दे देती हूँ जी एक्स। तो पी एक्स को जी एक्स से भाग करके शेषफल बताना है। उसने ये नहीं कहा भाग करो, उसने कहा शेषफल बताओ। तो इसको करने का क्या तरीका है कि पहले आप जी एक्स को जीरो के बराबर रखो। जी एक्स का मतलब एक्स जमा एक, यानी एक्स जमा एक को जीरो के बराबर रखो और इससे एक्स का मान ज्ञात करो कितना आया, तो जीरो माइनस एक, एक्स का मान आया माइनस एक। ध्यान देना भाई ये एक्स का मान आया है, अभी हमें शेषफल ज्ञात करना है। तो हम इस बहुपद में पी एक्स में जब x की जगह माइनस एक रखेंगे तो हमारा शेषफल आ जाएगा। वैसे तो इस साल के लिए ये हमारा शेषफल प्रमेय शायद सिलेबस से डिलीट हो गया है, लेकिन फिर भी हम इसे करेंगे। तो ये देखिए इसके अंदर अब मैं यहाँ पर x बराबर है, एक मिनट भाई, अब मैं इसकी जगह यहाँ पर x बराबर है माइनस एक रखने जा रही हूँ, उससे जो उत्तर आएगा वो हमारा शेषफल होगा। ध्यान देना। तो पहला है x की घात तीन, इसकी जगह मैंने रखा माइनस एक की घात तीन जमा तीन एक्स की दो, तो तीन के ब्रैकेट में माइनस एक की घात दो जमा तीन एक्स, तो जमा तीन एक्स और जमा का एक, तो ये हो जाएगा माइनस एक जमा माइनस एक की घात दो जमा का एक होता है, तो ये हो जाएगा जमा का तीन। अरे यहाँ रह गया भाई, ये x की जगह यहाँ आएगा माइनस एक। I will change the colour ताकि आपको डिफरेंस पता लग जाए कि हम कहाँ यूज कर रहे हैं। ये माइनस एक है भाई, ये हमारा माइनस एक आया है, तो ये बन जाएगा माइनस का तीन और जमा का एक। तो जमा तीन से घटा तीन कट गया, घटा एक से जमा एक कट गया, तो सारा कट कर कितना आ गया, जीरो आ गया, यानी हमारा शेषफल जीरो आ गया। इसका मतलब हमारा ये पूरा पूरा बहुपद भाग हो रहा है। ठीक है, आगे चलते हैं प्रश्न संख्या नौ। प्रश्न संख्या नौ क्या कहती है, यदि x घटा दो ये एक बहुपद है, कोमा लग रहा है बीच में, ध्यान देना, x की दो घटा तीन एक्स जमा पाँच ए दूसरे बहुपद का एक गुणनखंड हो, तो ये यहाँ मिट रहा है, मैं आपको बता दूँ a का मान बताओ, हमें a का मान ज्ञात करना है। ठीक है भाई, हमें a का मान यहाँ पर ज्ञात करना है। यदि ये वाला छोटा बहुपद बड़े बहुपद का गुणनखंड है तो इस बड़े बहुपद को मैं नाम दे दूँ पी एक्स, एक्स की दो घटा तीन एक्स जमा पाँच ए, और ये शून्य, ये इसका क्या है, गुणनखंड है, यानी कि इसको रखने पर इससे ये पूरा पूरा भाग होगा। तो अगर मैं x घटा दो को जीरो के बराबर रख दूँ तो x बराबर दो आ गया। अब मैं जैसे ही इसमें दो रखती हूँ तो मेरा उत्तर जीरो आना चाहिए, क्योंकि ये इसको पूरा पूरा भाग करेगा। तो पी दो का मतलब हो गया दो का स्क्वेयर माइनस तीन के ब्रैकेट में दो जमा पाँच ए, और क्योंकि ये शून्यक है तो ये उत्तर जीरो आ जाएगा, गुणनखंड है, गुणनखंड है ना, पहला बहुपद दूसरे बहुपद का गुणनखंड है, तो पहला बहुपद दूसरे बहुपद को पूरा पूरा भाग करेगा तो शेषफल शून्य आएगा, और इसकी जगह दो रखने पर हमें शेषफल मिलता है, अभी अभी हमने देखा है। तो दो दूनी चार, तीन दूनी छः जमा पाँच ए, ध्यान देना। अब चार में से छः गए राइट साइड में, मैं थोड़ा इधर कर रही हूँ इस क्वेश्चन को, लेफ्ट में है जीरो, राइट में है चार में से छः गए माइनस का दो जमा पाँच ए, ये आ गया हमारे पास। इसे आप नोट कर लो क्योंकि मैं स्क्रीन को साफ कर रही हूँ।
हमारे पास आया जीरो बराबर है माइनस का दो जमा पाँच ए, इस माइनस दो को लेफ्ट में लाओ तो ये प्लस का दो बराबर है पाँच ए, इस पाँच को नीचे ले आओ तो दो बटा पाँच बराबर है ए, यानी ए की वैल्यू दो बटा पाँच आ जाएगी। तो अगर हम ए की जगह दो बटा पाँच रखते हैं तो ये बहुपद इसका पूरा गुणनखंड हो जाएगा, यानी इसको पूरा पूरा भाग करेगा। और अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर दस, यदि x घटा दो इस बहुपद का एक गुणनखंड हो तो a का मान क्या होगा। ऑप्शंस आगे हैं, मैं आपको बाद में दिखाती हूँ। पहले बिल्कुल उसी तरह का सवाल है ये हमारा, x घटा दो इस बड़े बहुपद का गुणनखंड है तो x घटा दो को जीरो रखो, छोटे बहुपद को जीरो रखो, इससे x का मान आ गया दो, ठीक है। अब इस मान को, x के मान दो को इस बड़े बहुपद में रखकर जीरो के बराबर कर दो, ठीक है। तो ये बनेगा दो क्यूब माइनस दो ए, एक्स की दो, एक्स की दो का मतलब दो की घात दो जमा ए एक्स यानी ए की जगह भी दो घटा एक बराबर है जीरो। अब मैं इसे यहाँ नीचे लाकर हल कर रही हूँ, दो की घात तीन हो गया आठ घटा, ध्यान देना भाई अब जरा एक बार, ये है दो की घात दो यानी चार और चार को दो से गुणा करोगे तो आठ ए जमा ये बन गया दो ए घटा एक बराबर है जीरो, आठ घटा एक सात बन गया, और घटा का आठ ए जमा का दो ए घटा का छः ए बन गया बराबर है जीरो। सात को लेफ्ट में रखो और छः को राइट में ले जाओ, छः ए, और यहाँ से अब आपने ए का मान निकालना है तो छः यहाँ से हटकर उल्टी तरफ आ जाएगा सात के नीचे, तो सात बटा छः बराबर है ए, तो ए का मान आना चाहिए सात बटा छः। अब हम एक बार इसके ऑप्शंस में देखते हैं कि क्या सात बटा छः है ऑप्शंस में, तो यस हमारा ए ऑप्शन बिल्कुल हमारा राइट ऑप्शन है, ए वाला सात बटा छः हमारा आंसर आएगा। तो बेटा जी आज के लेक्चर में ये दस ही क्वेश्चन मैंने कराए हैं। किसी भी डाउट के लिए आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से ज़रूर लिखें, और अगर चैनल आपको लेक्चर समझ में आ रहे हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि मैं नया लेक्चर जैसे ही डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you.